नमस्ते जी, नमस्ते, क्या हाल चाल है आपके? सर जी हम तो बहुत अच्छे हैं, आप बताइएगा। हम भी बहुत बहुत बढ़िया हैं, प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। और सुनाओ क्या हाल चाल आपके? चलो रे चलो, और बताओ, सब मौज बहार, सब ठीक ठाक? हाँ सर जी ठीक है। तो चलिए बात को बढ़ाते हैं आगे की तरफ, और आज हम आपको गीता का ज्ञान देंगे। सब्जेक्ट की पढ़ाई बहुत कर ली, हमें जीवन जीने के लिए कुछ और ज्ञान की आवश्यकता भी पड़ती है। तो जो गूगल ड्राइव पर देख रहे हैं उनके गूगल ड्राइव पर मैंने वो ज्ञान जो है वो अपडेट करा दिया है। मैंने हाथ से लिखा है आज बैठकर ये पूरा ज्ञान गीता पढ़कर <clears throat> ये लिखा है। और जो लाइव देख रहे हैं उनको मैंने व्हाट्सएप पे भी ये भेज दिया है। ठीक, यस सर। तो ज्ञान की जो शुरुआत होती है वो कुछ इस प्रकार से यहाँ पर की जाती है। देखिए, पहले ना आप इधर उधर अपना ध्यान मत भटकाइएगा, पूरा फोकस यहाँ पर लेकर आए, क्योंकि मैंने आपको सिखाया था कि जब हमारा मन और हमारा शरीर अलग-अलग जगहों पर होता है तो हमारे अंदर थकान पैदा हो जाती है। जब हम मन और शरीर को एक जगह रखते हैं तो बेस्ट आउटपुट हो पाता है और रस तभी निकलता है। अदरवाइज सिर्फ मन या सिर्फ शरीर से रस नहीं निकल सकता है। हम सभी जानते हैं कि भाई चाहे कार का ही एग्जाम्पल ले लीजिए, जब एक नई कार लेकर आते हैं, हालांकि मुझे एक नई कार खरीदनी है, आप सजेस्ट कीजिएगा छोटी कारों में नई कार कौन सी ठीक रहेगी। मेरे पास पुरानी स्विफ्ट थी, वो एक्सपायर कर गई है, उसका रिप्लेसमेंट मुझे चाहिए, तो आप सजेस्ट कीजिएगा। तो जब मैं नई कार लेकर आऊंगा तो उसमें एक मैनुअल आता है कार का, उसमें बताया जाता है कि इस कार को कैसे ड्राइव करना है, कैसे हैंडल करना है, डीजल डालना है, पेट्रोल डालना है, सीएनजी भरवाना है, ईच एंड एवरीथिंग डिटेल्ड में लिखा होता है कि होल लाइफ आपने इसे कैसे ऑपरेट करना है। अगर आप मैनुअल में लिखे हुए नियमों के मुताबिक उस कार को ऑपरेट करेंगे तो वो लॉन्ग लाइफ जिएगी और हैप्पीली जिएगी। कार का तो कार का भाई साहब, आप किसी भी छोटी मोटी मशीनरी को खरीदिएगा, वॉशिंग मशीन ले आइए, म्यूजिक सिस्टम ले आइए, हर एक छोटी बड़ी मशीन के साथ अपना एक मैनुअल आता है।
एक मैनुअल आता है। पर दुर्भाग्य की बात यह है कि हम उस मैनुअल को कभी पढ़ते ही नहीं हैं। गाड़ी में सब कुछ पुराना हो जाएगा लेकिन वो मैनुअल हमेशा नया बना रहेगा, उसे खोलकर कभी देखते ही नहीं है हम लोग। ये दुर्भाग्य है। ऐसे ही लाइफ को जीने के लिए, लाइफ को जीने के लिए भगवान श्री कृष्ण ने एक मैनुअल दिया हुआ है। उस मैनुअल का नाम है भगवत गीता। पर दुर्भाग्य की बात यह है कि बहुत सारे लोग उसे पढ़ते ही नहीं हैं। भगवत गीता को आप एक धर्म ग्रंथ से ना जोड़ें, न कि हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, आप ऐसे ना जोड़ें उसे। उसमें तो जिंदगी कैसे जी जाती है या कैसे जीनी चाहिए, जब हम विषम परिस्थितियों में होते हैं तो हमारी डिसीजन मेकिंग कैसे होनी चाहिए, क्या सही है क्या गलत है, क्या कर्म करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, और जो कर्म करने चाहिए वो कैसे करने चाहिए, इस बात पे चर्चा करी गई है। अगर हम वाकई में भगवत गीता के अंदर बताए गए <clears throat> प्रिंसिपल्स को फॉलो करते हैं, उन पर चलते हैं, तो निश्चित ही हम जीवन में बहुत खुशहाली लेकर आएंगे। एक जो हैप्पीनेस होती है उसकी तरफ हम आगे बढ़ेंगे। लेकिन आज का जो समाज है वो हैप्पीनेस नहीं, प्लेजर के पीछे भाग रहा है। प्लेजर बड़े शॉर्ट टर्म होते हैं, हैप्पीनेस एक लॉन्ग टर्म चीज होती है जो ऑल द टाइम व्यक्ति को खुश रखती है अंदर से। लेकिन दुर्भाग्य की बात वही है कि हम उसे पढ़ते नहीं हैं, सुनते भी कभी कभार ही हैं, ऐसे करके है मालिक। और उसमें हर चीज के बारे में बता रखा, आप देखेंगे तो यहां तक कि बता रखा कि भाई आपको पूजा करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए, है ना, आपको अपने शरीर का ध्यान कैसे रखना है, जैसे किसान अपने खेत का ध्यान रखता है वैसे बताते कि आपको अपने शरीर का ध्यान रखना है, क्योंकि जितने भी सुख हैं सब इसी शरीर के माध्यम से भोगे जाते हैं। तो लिखा है मैंने यहां पर आकर, आप देखेंगे मैंने बहुत ही सटीक वर्डों में, वर्ड्स में यहां लिखने की कोशिश करी है, आप अप्रिशिएट करेंगे इसे, कि भगवत गीता एक लाइफ मैनुअल है, is how to live life, like karma करें और किस तरीके से करें, ये यहां पर सिखाया जाता है। भगवान कृष्ण ने कहा है कि भगवान क्या है बताया उसके अंदर। जब हम खाना खाते हैं तो जो स्वाद आता है, जो श्रेष्ठतम चीज होती है वो भगवान होती है।
पशुओं में गाय को भगवान बताया गया है, वृक्षों में पीपल को भगवान बताया गया है। या आप भी अभी कोई अपना काम करते होंगे और जिस काम करने के बाद बोला मजा सा आ गया, बस वही मजा जो है ना वही भगवान होता है। किसी भी काम को इतने श्रेष्ठ तरीके से करना चाहिए, इतना उच्च कोटि के साथ करना चाहिए, इतना डिसिप्लिन्ड होकर करना चाहिए कि ऐसा कोई दूसरा कर ही ना पाए। वही भगवान होता है, वही सच्ची सिद्धि होती है। आगे यहां पर बताते हैं कि भगवत गीता हमें राइट और रॉन्ग का डिफरेंस बताती है and guide us to take right decision. हा हा हा, क्या सही है क्या गलत है, और जब परिस्थितियां अजीब और गरीब होती हैं तो हम अपना सही फैसला कैसे लें। ईमानदारी से बताइए, क्या हम लोग डिसीजन मेकिंग ठीक से कर पाते हैं? मुझे दस दिन हो गए मैं गाड़ी कौन सी लूं, नहीं डिसाइड कर पा रहा, आपकी हेल्प ले रहा हूं कि भाई गाड़ी कौन सी लूं बताओ जरा। बहुत छोटे छोटे डिसीजन नहीं कर पाते हम लोग। आज जिम जाना कि नहीं जाना, इसमें बच्चे आधे घंटे उलझे रहते हैं, बर्गर खाऊं कि ना खाऊं, ये तक डिसीजन लेने में कठिनाई हो जाती है। हाँ, तो हमें कैसे वहां पर सही प्रकार से डिसीजन लेना है। और भगवत गीता हर क्षेत्र में काम करती है, चाहे आपका बिजनेस हो तो एक बिजनेस को आगे कैसे बढ़ाया जाए, अगर आप एक जिम्नास्टिक है तो आप अपने करियर में कैसे आगे तक जा सकते हैं, क्या मैनेजमेंट होना चाहिए, हर चीज वहां पर बताई जाती है। प्रिंसिपल्स ऑफ भगवत गीता बताते हैं यहाँ पे, प्रिंसिपल्स ऑफ भगवत गीता ये ट्रूथ पर बेस्ड हैं, सत्य पर बेस्ड हैं। जब हमें इफेक्टिव, जो हमें इफेक्टिव तरीके से लाइफ जीना सिखाते हैं, जिनको फॉलो करने से हमारे पाप कम हो जाते हैं और हमारे पुण्य बढ़ जाते हैं। कभी-कभी होता है ना कि एक्सीडेंट होते होते बच गया, बाल बाल बच गए। ये हमारे कुछ पुण्य कर्म होते हैं जिनकी वजह से हम ऐसे बच जाते हैं। तो पाप कम यानी खत्म होते हैं और पुण्य हमारे बढ़ते हैं। और जब व्यक्ति अच्छे अच्छे काम करेगा, डिसिप्लिन्ड वे में चलेगा, तो ऑब्वियस सी बात है इसका जो सीधा असर है वो हमारी सोसाइटी पे पड़ता है, हमारी आगे आने वाली जनरेशन पे पड़ता है। जो छोटे बच्चे होते हैं वो क्या करते हैं, वो अपने आसपास के जो लोग हैं उनको ऑब्जर्व करते हैं। छोटे बच्चे को आप सिखाइए, ज्ञान बांटिए, उनको नहीं समझ में आता है, वो खुद से ऑब्जर्व करते हैं पुल मोड पर, लेकिन हम उन्हें ज्ञान पेलते हैं पुश मोड पर। पुश मोड उन्हें समझ नहीं आता, वो खूब ऑब्जर्व करते हैं कि भाई साहब चल क्या रहा है, उसी तरह से उनकी बुद्धि का विकास होता है। तो अगर हम सही रास्ते पर चलेंगे, डिसिप्लिन्ड वे में चलेंगे, तो डेफिनेटली हमारी आगे आने वाली जनरेशन में बदलाव आएगा और इस सोसाइटी और हमारे देश के लिए बहुत अच्छा होगा और इसे आगे तक लेकर जाएगा। भगवत गीता के प्रिंसिपल्स फॉलो करने से फेयरनेस आती है। फेयर एंड लवली से फेयरनेस नहीं आती ना, यहां से आती है। मतलब एक साफ और सुथरा, साफ और सुथरा और एक ट्रस्ट वर्दी माहौल बनता है।
झूठ मत बोलो, काम क्रोध लोभ मोह चोरी चकारी छीना झपटी, ये सब वहां नहीं सिखाया जाता है। वहां बस ये सिखाते कि आप अपने श्रेष्ठ कर्म करके आप तरक्की कैसे कर सकते हैं, ना कि दूसरे की टांग खींचकर आप कैसे तरक्की कर सकते हैं। तो एक शानदार वाले समाज की स्थापना वहां पर की जाती है, यह सिखाया जाता है भगवत गीता में। चार दुश्मन होते हैं, काम क्रोध लोभ मोह, सिर्फ हमारे पुण्यों को ही नष्ट नहीं करते हैं। ध्यान से सुन लीजिएगा, घर में भी सुनाइएगा जो बात बता रहे हैं हम आपको, पूरा दिन लगाया इसके ऊपर आज हमने। काम क्रोध लोभ मोह जो होते हैं, अगर आप ही ठीक से नहीं सुनोगे तो आने वाली जनरेशन क्या सीखेगी बताइए। और आपका ये फर्ज बनता है कि यहां से इस ज्ञान को लेने के बाद आप इसे आगे बांटें। हम्म, काम क्रोध लोभ मोह हमारे पुण्यों को ही नष्ट नहीं करते, बल्कि रदर सोसाइटी को डिस्ट्रॉय करके रख देते हैं। घर में कोई शराब पीता है, सिगरेट पीता है, गुटखा खाता है, तो क्या आने वाली जनरेशन ये सब नहीं करेगी? बिल्कुल करेगी, डेफिनेटली करेगी, बिल्कुल करेगी। लेकिन अगर आपके घर में मान लीजिए पूजा पाठ का माहौल है, इबादत की जाती है, जैसा भी एक, एक श्रद्धा भाव रहता है, तो उसका असर बच्चों पे जाता है, समाज पे जाता है। भगवत गीता को फॉलो करने से हमारे जो डीमेरिट्स होते हैं, जो हमारे अवगुण होते हैं, गंदी आदतें होती हैं, जो बैड हैबिट्स होती हैं, वो सब छूट जाती हैं। और आपने देखा कुछ लोग हमेशा उनका चेहरा हंसोड़ टाइप रहता, हंसते से रहते, मुस्कुराते रहते हैं, वो ना भी बोले तब भी चेहरे पे एक अजीब सी स्माइल रहती है। वो यहाँ का रिफ्लेक्शन होता है अंदर का, उनके भीतर दिया सा जल रहा होता, बड़े शांत होते हैं वैसे करके, जरा जरा सी बात पे विचलित नहीं हो जाते, हाँ मर गए रे मर गए रे। भगवत गीता में यही सिखाया जाता है, स्थिरता सिखाई जाती है, जिसे समभाव बुलाते हैं। जरा सी समस्या आई तो तड़प नहीं उठे, और जरा सी खुशी मिल गई तो बौखला नहीं गए। समंदर बनना सिखाया जाता है, थोड़ा पानी सूख गया तो असर ना पड़ रहा, थोड़ा बढ़ गया तो असर ना पड़ रहा। छोटी नदियां क्या होती हैं, थोड़ा पानी सूख जाता है तो मर जाती हैं, और थोड़ा पानी बढ़ जाए तो उफान मारना शुरू कर देती है। आपको समंदर बनना सिखाती है भगवत गीता। और ऐसा करने से जब हम संभाव रखते हैं, थोड़ा हृदय बड़ा रखते हैं, तो जीवन में से ये डिस्प्यूट्स जो होते हैं, कलेशबाजी जो होती है, हर टाइम की चें चें मैं में दिमाग में जो तूफान चलता रहता है, ये सब खत्म हो जाता है। आप पढ़ के तो देखिएगा, कहो तो मैं आपको डिस्ट्रीब्यूट भेज दूंगा गीता अगर आप कहेंगे तो। भगवत गीता बेसिकली एक सेट ऑफ गाइडलाइंस है, lots of principles are there, जो एक डिसिप्लिन्ड लाइफ, एक शब्द दे रहा हूं बट डिसिप्लिन्ड लाइफ सिखाती है। इवन पर्सन को भगवत गीता के प्रिंसिपल्स को फॉलो, एवरी पर्सन को फॉलो करना चाहिए। जात पात धर्म सबको भूलते हुए एक लाइफ जीने का मैनुअल है, इसे फॉलो करना चाहिए। ये कोई धर्म ग्रंथ नहीं है, ये एक प्रैक्टिकल लाइफ का अपना एक, ये मान के चलिए कि बहुत बड़ा हमारे पास में है। जितने भी राइटर्स निकले, जितने भी आज के डेट में किताबें चल रही हैं, इनके हर अच्छी अच्छी कॉपीज बिकती हैं, सबकी सोर्स भगवत गीता है। और जो हमारे वेद बने हुए हैं, वेदों का सार भगवत गीता, और जितनी भी किताबें आप राइटर्स की देख रहे हैं, सब यहीं से लिए हुए अंश हैं। इन्हीं चीज़ों को उन्होंने एलाबोरेट करके और अपने अपने ढंग से उन्होंने बताया है।
तो कहते हैं भगवत गीता बेसिकली हमें सिखाती है कि हम, हम ईमानदार कैसे रहें। ईमानदारी बड़ा शब्द होता है। ईमानदारी ये नहीं कि चोरी करना छोड़ दी, नहीं, हमें ईमानदार रहना है। किसके प्रति? हमें अपने रिश्तों के प्रति ईमानदार रहना सिखाती है, हमें अपने काम के प्रति ईमानदार रहना सिखाती है, कर्मशील बनाती है, निकम्मा नहीं बनाती है। ईमानदारी बड़ा शब्द होता है कि आप जो भी कर रहे हो उसके प्रति ईमानदार रहिए, पूरी श्रद्धा पूरी शिद्दत के साथ कीजिए, डेफिनेटली आपको सफलता उसमें मिलेगी। ये हमें फोकस रहना सिखाती है कि आप अपने लक्ष्य पर कैसे फोकस्ड रह सकते हो, वो सिखाती है। लाइफ में डिसिप्लिन्ड रहें वो सिखाती है। और सबसे बड़ी बात, हम अलर्ट रहें। अलर्ट जिसे हिंदी में चेतन बोलते हैं। दो शब्द आते हैं हिंदी के, एक जड़ आता है, एक चेतन आता है। चेतन का मतलब अलर्टनेस होता है और जड़ का मतलब कतई बेहोशी होती है, मिट्टी होता है। तो चेतना सिखाती है और ध्यान करने से, मेडिटेट करने से हमारे अंदर की जो चेतना होती है वो जागृत होती है, जगती है, उठती है, हम अलर्ट होते हैं। शराब पीना इसलिए मना किया जाता है क्योंकि हमारी चेतना को खत्म कर दी है, हमें बेहोशी की तरफ लेकर जाती है, हमें जड़ की तरफ लेकर जाती है। यह हमें ज्ञान मार्ग पर चलना सिखाती है। हर पर्सन का जो कर्म है भगवत गीता के अकॉर्डिंग ही होना चाहिए, ऐसा बार-बार बताया गया है। कर्म क्या, आपकी जो भी कंप्लायंस है, जो भी उठना बैठना, ये वो, समाज के प्रति, परिवार के प्रति आपकी जितनी भी जिम्मेदारियां, रिस्पॉन्सिबिलिटी हैं, सब अकॉर्डिंगली ही होना चाहिए। जो भगवत गीता के प्रिंसिपल्स को फॉलो करता है ना भाई, हम्म, या नहीं करता ये कहिएगा, बुरा काम क्या है? हर वो काम बुरा है जो भगवत गीता के अगेंस्ट जा रहा है, बैड कर्मा जिसे बोलते हैं हम लोग। और अगर कोई व्यक्ति बुरे कर्म करता है तो एक गरुड़ पुराण आता है, उसमें लिखा हुआ है कि ये वाला गंदा काम किया तो सजा ये मिलेगी, ये वाला गंदा काम किया तो आपको सजा ये मिलेगी। जैसे उदाहरण के तौर पर अगर आप कोई भी काम कर रहे हैं, आप यहीं रहिएगा मेरे साथ, भटकिएगा मत प्लीज, यहां वहां मत जाइएगा, चुपचाप ध्यान से सुनिएगा बातों को। अगर आप कोई काम कर रहे हैं और पूरी अलर्टनेस के साथ काम कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर कोई काम आप पूरी अलर्टनेस के साथ नहीं कर रहे हैं, अलर्टनेस का मतलब होता है आपका मन, आपका बुद्धि, आपका शरीर एक जगह है, एकाग्र होकर काम कर रहे हैं, फोकस्ड होकर काम कर रहे हैं, चेतना के साथ काम कर रहे हैं आप, तो ये बहुत आगे तक लेके जाएगा आपको। लेकिन अगर आप बेहोशी में काम कर रहे हैं, वो काम कभी ठीक नहीं हो सकता है। सिगरेट पी के पढ़ाई, अरे कभी नहीं हो सकती यार, दस मिनट लगेगा क्योंकि बीपी हाई हो जाता है, उसके बाद फिर ए, ए, मर गए रे। कभी नहीं, कभी नहीं। तो यहां पर बोलते हैं कि जो अलर्टनेस के बिना या ग्रॉस नेग्लिजेंस कह लीजिए, हाँ ठीक है, लापरवाही कह लीजिए, उससे किया गया काम जो होगा आपका वो कभी ठीक नहीं हो सकता। यही बुरा कर्म है।
दूसरा बोलते हैं बिना पर्याप्त नॉलेज के, बिना एडुकेट नॉलेज के, अधूरे ज्ञान के साथ कोई काम करेंगे आप, उसका परिणाम भी भयानक होगा। अधूरा ज्ञान बोलते हैं, आप सुनते आए हो, दो धारी तलवार की तरह होता है अधूरा ज्ञान। ज्ञान हो तो पूरा हो, वरना इसे तो ना हो ज्यादा बेहतर है। वो भी एक बुरा क्रम बन जाता है। या फाइनली बोलूं, कोई भी ऐसा काम जो भगवत गीता के प्रिंसिपल्स के अगेंस्ट जा रहा है, वो आपका यहां पर बाबू मेरे वो काम एक बैड कर्मा बन जाएगा और बैड कर्मा की सजा मिलेगी। सर सजा कैसे कैसे करके मिलती है? सजा तन मन धन तीनों को दी जाती है बाबू मेरे। बैड कर्मा की सजा तन मन धन, फिजिकली, मेंटली और फाइनेंशियली। बिजनेस में नुकसान हो सकता है, चोट लग सकती है, मानसिक परेशानियां, नोटिस आ सकते हैं इनकम टैक्स के, तो, तो या कोई और डिस्टर्बेंस लाइफ के अंदर हो सकता है, तो सजा तो पक्का पक्का मिलेगी। हालांकि पांच तरह के कर्म बताए गए हैं जिन्हें भगवान कहते हैं कि मैं भी नहीं काट सकता, चाहे कितना ही बड़ा भक्त मेरा क्यों ना हो। उनमें एक बुरा कर्म ये शराब पीना भी आता है, क्योंकि शराब पीने से वो हमें अलर्टनेस को खत्म करता है और अलर्टनेस ही तो है जो भगवान का रूप यहां पर लेकर चलती है। आगे बढ़ते हैं। मजे की बात कही गई कि हर व्यक्ति को ना, भगवान तो खैर कर्मों का हिसाब रखते ही रखते, लेकिन हर व्यक्ति को अपने खुद के कर्मों का भी लेखा जोखा रखना चाहिए। आप एक काम करना, आप एक डायरी, अ, मेंटेन करके चलिएगा। आप जो भी काम कर रहे हैं अच्छा बुरा सब डायरी में लिखना। सात दिन बाद आप अपने पेजेस को पलट कर देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि आप क्या सही कर रहे हैं और क्या गलत कर रहे हैं, अपने आप समझ में आ जाएगा। तो इसलिए खुद हिसाब बना के रखना चाहिए और जो भी आपने लिखा है डायरी के अंदर विद प्रूफ लिख के चलना, ताकि आप कहीं भूल ना जाओ कि ये क्या था, कैसे करके था। ठीक है जी, तो ये सारी बातें हैं यहां पर आकर। तो बस यही कहा गया कि भाई भगवत गीता के मार्ग पर चलकर सिर्फ आप ही अपने जीवन को ना सुधारें, आप इसमें लोगों का मार्गदर्शन भी करें, औरों को एडवाइस भी आपको देनी चाहिए कि कैसे। और सबसे बड़ी बात पता है क्या, दूसरों का एक कहते हैं ना परोपकार, बचपन से सीखते आए कि हमें परोपकार करना चाहिए, लोगों का मार्गदर्शन करें। अगर आपके सोसाइटी के अंदर या आपके सगे संबंधियों पर कोई समस्या आन पड़ी है तो आपका फर्ज बनता है कि उसे हटाकर उस समस्या के सामने आप खुद खड़े हो जाएं कि आ मैं देखता हूं, मुझसे टकरा, मैं भगवत गीता पढ़ा हुआ हूं, भगवत गीता के प्रिंसिपल्स पर चलता हूं, मुझसे टकरा के दिखा। उसकी जगह ले लें आप वहां पर जाकर। सुख में भले ही दूर रहे लेकिन दुख में उसके ढाल बन जाएं जाकर वहां पर। इतना भी नहीं कर सकते तो कम से कम लोगों की हेल्प जरूर कर देना, मदद जरूर कर देना, उनके काम में मदद कर देना। यही सबसे बड़ा परोपकार और पुण्य का काम होता है। हेल्प करने से पहले, लेकिन जब भी किसी की हेल्प करो तो ये जरूर चेक कर लेना कि वो व्यक्ति हेल्प करने योग्य है भी कि नहीं। अगर आपने चोर की चोरी करने में मदद कर दी तो आप भी भागीदार बन जाएंगे।
चोर की चोरी करने में हेल्प नहीं करना, लेकिन जो जेन्युइन पर्सन है, ईमानदार व्यक्ति है, वो भी भगवत गीता के नियमों पे चलने वाला है, तो आप ऐसे ईमानदार व्यक्ति की जरूर जरूर हेल्प कर देना और भगवान से भी एक प्रार्थना कर देना कि भगवान इसका ध्यान रखना जरा, अपना ही बच्चा है, आप ही का भक्त है, इसका भी ध्यान रख के चलना। जो सत्य के साथ चलता हो, ऐसे सत्यवादी व्यक्ति की आपको जरूर जरूर मदद करनी चाहिए और भगवान से सिफारिश भी कर देनी चाहिए। ऐसा करने से आपके पाप कटेंगे, आपके पुण्य बढ़ेंगे। और दूसरे के काम में हेल्प कुछ इस तरीके से की जा सकती है, फॉलोइंग एरियाज में की जा सकती है। कैसे, अभी बताता हूं। तो जिस प्रकार से भगवत गीता में ज्ञान दिया हुआ है, लाइफ को कैसे आपने जीना है, कैसे आगे बढ़ना है, बिल्कुल उसी तरीके से एक प्रोफेशनल के लिए जीएसटी के अंदर कुछ एथिक्स दिए हुए हैं। गीता के अंदर लाइफ को जीने के एथिक्स हैं, कार मैनुअल में कार को चलाने के एथिक्स हैं। कोई भी काम जो बिना एथिक्स के किया जाता कभी ठीक नहीं हो सकता। हर चीज के एक नियम कानून होते हैं, डिसिप्लिन होता है। ऐसे ही जीएसटी लॉ जो आया है, इसके भी अपने कुछ एथिक्स हैं। प्रोफेशनल्स जो होते हैं उनके लिए बताया गया कि आपको कुछ इन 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 पैरामीटर्स को फॉलो करना होगा। अगर आप उन बताए गए एथिक्स के मुताबिक काम नहीं करते तो आपका ये बैड कर्मा बन जाएगा, सजा मिलेगी, जरूर जरूर सजा मिलेगी उसकी। क्या है एथिक्स? जैसे भगवत गीता वैसे आपके जीएसटी के एथिक्स, वैसे ही कार का मैनुअल, वही बात आपके यहां पर बताई गई है। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। आइए अब पढ़कर देखते हैं अपने जीएसटी के एथिक्स। <coughs> लीजिए साहब, अब जरा इस स्टोरी को, इस भगवत गीता की बातों को आप अपने, अ, बिल्कुल बराबर में रखिएगा, बराबर में रख के बिल्कुल एकदम वर्ड टू वर्ड मैच करते हुए जरूर चलिएगा मालिक, ठीक है जी। हाँ जी बाबा, आज बाबा जितना ज्ञान देंगे पूरे अलर्ट में है। हाँ वेरी गुड, पूरे ध्यान से सुन रहे हैं, दैट्स ग्रेट। क्या बात है, क्या बात है। जो एथिक्स का चैप्टर है, आप पढ़कर देख लीजिए, आपको भरोसा नहीं, आपका चैप्टर खत्म हो चुका है। बिलीव मी बाय गॉड, मैं झूठ नहीं बोल रहा आपसे, आपका चैप्टर खत्म हो गया है। अगर मैं यहां से बोल दूं कि ठीक है भाई चैप्टर खत्म, मैं जा रहा हूं, रीड करके देख लेना पूरा एक एक वन टू वन, एक एक लाइन, एक एक शब्द सब खत्म कर दिया। आपको देख लो, ये भगवत गीता का ज्ञान अपने पास रखिएगा साइड में मतलब। और यहां पर अब पढ़ते हैं मीनिंग ऑफ एथिक्स क्या होता है। कहते हैं the Oxford dictionary defines the term ethics. अच्छा, the moral principles that governs a person's behaviour और how an activity is conducted. Bhagavad Gita भी तो ये सिखा रही है कि कर्म कैसे करना है, इनका दायरा छोटा है, ये सिर्फ जीएसटी के दायरे में बात कर रहे हैं। भगवत गीता का दायरा बड़ा है, वो पूरी लाइफ, पूरी सोसाइटी, पूरे देश, पूरे वर्ल्ड, पूरी पृथ्वी के बारे में बात कर रहा है। ये उसी समंदर की एक बूंद के बराबर है। ये चैप्टर जो मैंने आपको अभी पिलाया है समंदर, उसकी एक बूंद है ये। How an activity is conducted, ethics provide a framework for distinguish between right and wrong. आप देख लेना मेरे इस थ्योरी के अंदर जो लिखवाया है मैंने, भगवत गीता भी सही और गलत का ज्ञान देती है, एथिक्स भी सही और गलत का अंतर बताते हैं कि क्या अंतर है। ये एथिक्स हमें डिसीजन मेकिंग में गाइड करते कि डिसीजन कैसे लेना है। भगवत गीता भी हमें डिसीजन मेकिंग सिखाती कि आपको अलग-अलग परिस्थितियों में फैसले कैसे लेने होते हैं। Determine what is consider morally acceptable, लिखा ये शब्द भी लिखा है कि ऐसा डिसीजन होता है वो भगवत गीता के द्वारा लिया हुआ जो मॉरली एक्सेप्टेबल होता है सोसाइटी के अंदर। Reduction of tax evasion, tax evasion क्या है? ये पाप है। और गवर्नमेंट का रेवेन्यू क्या है? ये पुण्य होता है। गवर्नमेंट का रेवेन्यू बढ़ रहा है तो पुण्य का काम है, और अगर आप टैक्स की चोरी कर रहे हो तो ये एक पाप होता है। पढ़कर देखिए। एथिक्स, एथिक्स जहां लिखा मिल जाए मान लेना भगवत गीता के principle. Ethics are fundamental to the effective function of any taxation system. Ethics जो है किसी भी जीवन को जीने के लिए, हैप्पी लाइफ जीने के लिए एक फंडामेंटल है, रूट है, बेस है, इसके बिना काम नहीं चलेगा बे। This also holds true for the GST regime. Truth, सत्य, भगवत गीता भी सत्य पर टिका हुआ है, सत्य की बात करता है। एथिक्स भी सत्यता की बात करते हैं। True, true. Ethical conduct contribute, ethical conduct मतलब उन प्रिंसिपल्स को फॉलो करते हुए जो कर्म कर रहे हैं, कंट्रीब्यूट्स टू इंक्रीज्ड रेगुलेटरी कंप्लायंस, और जिसके चलते हुए फाइनली आपका ये पाप जो है कटते हैं और जो पुण्य है वो बढ़ता है। भगवत गीता के प्रिंसिपल्स पर जो व्यक्ति चलते हैं उनके पाप कम होते हैं, पुण्य उनके बढ़ते हैं। तो ये रहा मालिक इसका पुण्य और ये रहा इसका यहां पर पाप। पाप कम होगा, पुण्य बढ़ेंगे। Trustworthy tax environment and less litigations, जो भगवत गीता पे चलते हैं वो एक फेयर, ट्रांसपेरेंट, साफ सुथरी सोसाइटी का निर्माण वहां पर किया जाता है, क्योंकि हर कोई ऑब्जर्व कर रहा होता है। कलेश, उपद्रव, ये चैमे चैमे दिमाग में सब खत्म हो जाता है। ऐसे इन एथिक्स को फॉलो करने से it also helps in creating fair, transparent, trustworthy tax environment. लेकिन यहां एनवायरमेंट पूरी पृथ्वी का होता है, सोसाइटी का होता है। And reduced uncertainty that supports economic growth and development. Reduce uncertainty, अनिश्चितता का माहौल जो होता है भगवत गीता पढ़ने वाले के दिमाग से अनिश्चितता हट जाती, अनसर्टेनिटी हट जाती, क्योंकि वहां यही सिखाया जाता है कि ठीक से काम करो, फल की इच्छा मत करो, और ठीक से जब काम करोगे, श्रेष्ठ तरीके से काम करोगे, अबे तो फल जाएगा भी कहां। लेकिन अगर आप फल को ही देखते रहो, पका कि नहीं पका, पका कि नहीं पका, अगर उसको पर नजर रखोगे तो आप ठीक से कर्म नहीं कर पाओगे। कर्म करो अपना, फल जाएगा कहां बे।
जाएगा कहां? फल कहीं नहीं जाएगा। इतने शानदार तरीके से करो, इतने श्रेष्ठतम तरीके से करो। खाना भी खाओ तो अपने आप से पूछना, क्या इससे भी श्रेष्ठ तरीका, उच्चतम तरीका है खाना खाने का तरीका है? नहाते हो तब भी देखो कि इससे बेहतर तरीका है नहाने का। पढ़ाई करो क्या इससे बेहतर पढ़ाई का तरीका हो सकता है क्या? श्रेष्ठ तरीका वही भगवान है, वही इष्ट है, वही अल्लाह है, वही जो आपके जिनको मानते हो वो शक्ति एक ही है, ईश्वर एक है, इस कायनात को चलाने वाली पावर एक है। उसी पावर को हम भगवान, अल्लाह, ईश्वर सबका नाम देके चलते हैं, उसके दर्शन हो जाते हैं। हाँ, जब आप कहते हो कि मजा आ गया, चाहे क्लास में मजा आ गया, चाहे मूवी में मजा आ गया, चाहे खाने में मजा आ गया, वो जो मजा वर्ड होता है ना, वही आपको भगवान के दर्शन कराता है, वही आपका ईश्वर है। अनएथिकल प्रैक्टिस का मतलब बुरे कर्मा, बैड, अनएथिकल जो एथिक्स के अगेंस्ट जा रहे हैं, लाइक बोगस इनवॉइस, यानी कि आपके काम, क्रोध, लोभ, मोह, bogus invoice, without underlying supply, wrongful availment of ITC etcetera etcetera लिख दिया काम क्रोध लिख के, काम क्रोध लोभ मोह, no supply, no bill, book ITC, fraudulent refund, all these activities are bad karmas, सजा मिलेगी। Not only undermine the tax revenue, ये सिर्फ पाप ही नहीं है बल्कि ये एक पूरी सोसाइटी को डिस्ट्रॉय कर डालता है। बुरे कर्मा व्यक्ति के बुरे कर्म से, बुरे कर्म से शराब पीने से सिर्फ शराब की कॉस्ट नहीं होती, पूरा परिवार उसकी बलि चढ़ जाता है बुरे कर्मों से। बुरे कर्मों का नुकसान कितना पहुंचता है इसका अंदाजा, इसका मेजरमेंट पॉसिबल नहीं है, पॉसिबल नहीं है। Ethical behaviour also reduce tax related dispute and litigations. अगर आप एथिकल बिहेवियर करेंगे तो आपके जो, जो आपके कलेश, झगड़े, डिस्प्यूट होते हैं, ये सब नहीं होंगे लाइफ के अंदर। Role of chartered accountant in ensuring ethical under GST, वो बताया कि एथिक्स क्या है। अब यहां कह रहे हैं कि एक सीए का उसमें क्या रोल आ जाता है इन जनरल। प्रोफेशनल बिहेवियर यानी कि एथिकल बिहेवियर्स, एथिक्स के अंदर रहकर behaviours of a chartered accountant is governed by the set of ethical guidelines and principles. यानी कि
माइक सेट में लगा लो, सेट में लगा लो, थोड़ी आवाज़ कम हो जाए।
क्यों, क्या हो गया? अच्छा अब ठीक है, हाँ जी। The professional behavior of chartered accountant is governed by a set of guidelines. अरे भगवत गीता में भी तो set of guidelines हैं, set of principles हैं, अनेक अनेक अध्याय में बांट रखा है। हर फील्ड के बारे में नॉलेज दी गई है कि आप अपने अपने फील्ड में कैसे ग्रोथ कर सकते हो, कैसे जीवन को संपन्न बना सकते हो, जिसे हम कोड ऑफ एथिक्स कहते हैं, हमारे यहां भगवत गीता कहते हैं। अरे भगवत गीता नाम के समंदर की ही एक बूंद आप पढ़ रहे हैं इस समय।
सब उस महासागर से निकला हुआ है। लेट डाउन बाय आईसीएआई, ये है भगवान कृष्णा है, ये ये भगवान कृष्ण, भगवान कृष्ण ने रचा है भगवत गीता को और आईसीआई ने रचा है आपके कोड ऑफ एथिक्स को। Every chartered accountant has to abide by the code of ethics. Bhagavad Gita हर इंसान के लिए है, आईसीआई के एथिक्स सीएस के लिए हैं, सिर्फ लिमिटेशंस हैं। वो कहते हैं एवरी पर्सन को, यहां बोला एवरी सीए को करना है, वहां कह रहे हैं एवरी पर्सन को भगवत गीता के नियमों पर चलना चाहिए। It encourage it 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 encourage the chartered accountant to be honest. हाँ, ये सीए को ऑनेस्ट बना रहे हैं, वो भगवत गीता हर व्यक्ति को ईमानदार बनाती है। ईमानदारी वर्ड बड़ा होता है, मैंने पहले बताया था, रिश्तों के प्रति ईमानदारी, पैसे के प्रति ईमानदारी, काम के प्रति ईमानदारी, और सबसे बड़ी बात खुद के प्रति ईमानदारी। अगर आप खुद से प्यार करते हो तो दुनिया से कर सकते हो, खुद से जो व्यक्ति प्यार नहीं करता वो कभी किसी के केयर या प्यार नहीं कर सकता है। तो सबसे पहले ये चेक कर लेना क्या खुद से प्यार करते हो कि नहीं करते हो। अगर उल्टी सीधी चीजें खाते हो, पीते हो, लेट उठते हो, तो आप खुद से प्यार नहीं कर रहे हो, आप खुद के दुश्मन बने बैठे हो। It encourage the chartered accountant fair and professional in their working, हाँ, and advocates and advocates to follow the rules to ensure that they are doing the right thing for their clients and the public at large. कि आपको एथिकल मैनर में चलना चाहिए, यही सिखाया जाता है। The fundamental principles are integrity, सत्यता, ईमानदारी, लक्ष्य के प्रति फोकस, लक्ष्य न ओझल होने पाए, कदम बढ़ाता चल, मंजिल तेरे पग चूमेगी आज नहीं तो कल। तो कह रहा है कि लक्ष्य प्रकृति, भगवत गीता क्या सिखा रही है? ईमानदारी सिखा रही है, लक्ष्य के प्रति फोकस होना सिखा रही है, है? प्रोफेशनल बिहेवियर सिखा रही है, हमें कैसे एक्टिविटीज को करना है, ड्यू केयर सिखा रही है। ड्यू केयर का मतलब होता है बाबू चेतना, अलर्ट रहना। ड्यू केयर इसी को तो बोलते हैं ना, ड्यू डिलिजेंस कह लीजिए या ड्यू केयर कह लीजिए, चेतना। हर व्यक्ति चेतना की बात करता है, चेतना ही तो भगवान है यार। जिस दिन चेतना यहां से निकल गई, हमारी कॉन्शियसनेस जिस दिन खत्म, उस दिन व्यक्ति कोमा में चला जाता है, और जब कोमा में चले गए तो खत्म, लीगली डेथ हो जाती है उस व्यक्ति की जो कोमा में चला जाता है। चेतना ही तो भगवान है यार, अलर्टनेस ही तो भगवान है। और दारू पीकर व्यक्ति उसी अलर्टनेस को रिड्यूस करता है और पड़ा रहता है नाली में। अबे दारू पी के एक करोड़ की गाड़ी में लेट रहा है कि नाली में पड़ा है, क्या फर्क पड़ रहा है बे? लोग पैसे कमाकर इन दारू शारू चक्कर में पड़ जाते हैं। अरे पैसे कमाने हैं ना तो जिंदगी को जीना सीखना, होश में रहकर, होश में रहकर उस पैसे को एंजॉय करना, ना कि नशे में पड़े रहना। अगर नशे में ही रहना था, बेहोश रहना था, काय को कमाए इतना सारा पैसा बे?
ऐसे रहता फिर तो क्यों करी मेहनत? बेहोश होने के लिए नहीं, होश में रहना। मेरे दो शब्द मैं जीवन में हमेशा फॉलो करता हूं, रोज उठते ही मैं दो शब्दों को जरूर याद करता हूं। क्या मैं होश में हूं, क्या मैं अलर्टनेस है, और क्या मैं हर चीज में से रस निकाल रहा हूं? चाहे वो क्लास हो, चाहे वो, चाहे वो खाना खाना हो, चाहे वो चलना हो, चाहे वो किसी से बात करनी हो, चाहे कहीं जाना हो, क्या हर मोमेंट में रस आ रहा है कि नहीं आ रहा? नहीं आ रहा तो ऐसी कितने समझा दो, वो काम मैं नहीं करूंगा जो रसीला काम नहीं है। रसीला काम करता हूं मैं। कॉन्फिडेंशियलिटी एंड प्रोफेशनल बिहेवियर, ये सब सिखाया जाता है गीता के अंदर और यही सिखाया जा रहा है आपके एथिक्स के अंदर। आगे बात करते हैं चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट 1949, ये आ गए आपके वेद, ये आ गए आपके वेद, वेदों से निकली है गीता। और आपके जो एथिक्स हैं ये आईसीएआई इससे बंधा हुआ है। सबसे ऊपर एक्ट है, उसके नीचे आईसीएआई आ रहा है और आईसीएआई के नीचे फिर एथिक्स आपको दिए जा रहे हैं। ये, ये वेद हैं, यहां से निकली है। Prescribe the disciplinary actions if a chartered accountant is found guilty of any professional और इतना इतना। तो ये है आपका गरुड़ पुराण, जहां से एक्शंस लिए जाते हैं। गरुड़ पुराण के मुताबिक बताया जाता है कि भाई आपने अगर बुरे कर्मा कर दी तो क्या होगा। A chartered accountant found guilty of any professional misconduct, मतलब बैड कर्मा। बैड कर्मा क्या है? बैड कर्मा क्या बताया था मैंने? बैड कर्मा नंबर एक, कोई भी वो काम जो आपने बिना चेतना के किया है। अबे चेतना मतलब अलर्टनेस, कहीं और समझ जाओ, चेतना मतलब अलर्टनेस है। अगर आपने कोई काम बिना चेतना के किया, बिना अलर्टनेस के किया है, लापरवाही में किया है, ग्रॉस नेग्लिजेंस में अगर आपने काम किया है, वो बैड कर्मा है। कोई भी काम, कोई भी वो काम जो <coughs> आपने अधूरे ज्ञान में किया है, आपको संपूर्ण ज्ञान नहीं था उस चीज का, वो आपका यहां पर माना जाता है। नीड टू फॉलो, एक, एक सीए को ये, अ, एथिकल कंडक्ट फॉलो करना होता है, सारे कंप्लायंसेस को फॉलो करना होता है, ये सब बात बताई गई है। यहां बताते हैं क्या सजा दी जाएगी। Chartered accountant in practice would be deemed to be guilty, आपको यहां सजा दी जाएगी ऑफ प्रोफेशनल मिसकंडक्ट की, आपके बैड कर्मा की यहां पर सजा दी जाएगी। इस शेड्यूल सेकंड पार्ट 1 क्लॉज 7 के मुताबिक। गरुड़ पुराण की लाइन बताऊं कहां किस प्रोविजन में दे रखा है? ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंसी एक्ट के मुताबिक if he doesn't exercise due diligence, अगर उसने लापरवाही में काम किया, जड़ होकर काम किया, जड़ यानी कि अलर्टनेस का रिवर्स होता है, अपोजिट होता है जड़, बेहोशी कह सकते हैं आप इसे, बेहोशी कह सकते हैं आप इसे।
जड़ रहकर काम किया है, ग्रॉस नेग्लिजेंस में काम किया है, grossly negligent in the conduct, अगर ऐसे काम किया लापरवाही में तो ये एक बैड कर्मा है, आपको प्रोफेशनल मिसकंडक्ट की सजा दी जाएगी पक्का पक्का। दूसरा सुनिए, Chartered accountant practitioner shall be deemed to be guilty यदि if he fails to obtain sufficient information which is necessary to expression of an opinion etcetera. अधूरी, अधूरी जानकारी, अधूरा ज्ञान, बिना संपूर्ण ज्ञान के, बिना एडिक्वेट नॉलेज के हम काम कर रहे हो, यह भी आपका यहां पर एक मिसकंडक्ट माना जाता है। He should maintain professional knowledge and skill at required level. दो बात बोली है, नॉलेज और स्किल, नॉलेज और स्किल। मैं आपको क्लास दे रहा हूं, मेरी बात समझना बाबू, मेरे बैड कर्मा बताता हूं क्या है। मैं आपको क्लास दे रहा हूं, अगर मुझे सब्जेक्ट के जो मैं बोल रहा हूं, जिस पर मैं बात कर रहा हूं, मुझे संपूर्ण ज्ञान है, प्लस उसको डिलीवर करने की स्किल, आर्ट, वो कला मेरे पास है, फिर तो गुड कर्मा है। अगर इनमें से एक भी मिसिंग है तो ये मेरा बैड कर्मा होगा और मुझे इसकी सजा मिलेगी। अगर मेरे पास मान लो स्किल तो है डिलीवर करने की, पर मेरे पास कंटेंट नहीं है, मैं नहीं कर पाऊंगा, और अगर किया तो बैड कर्मा है। या नॉलेज तो बहुत है, क्या हिंदुस्तान में नॉलेज वाले लोग नहीं है? बहुत बहुत नॉलेजेबल लोग बैठे हैं, लेकिन स्किल नहीं है डिलीवर करने की। इसी बात के पैसे हैं, वरना हम भी तुम्हारे जैसे हैं। ज्ञान तो सब हासिल कर लेते हैं, लेकिन जो स्किल होती है उसको डिलीवर करने की, ये तो भाई अब जो भी कहूं, लेकिन बहुत कम में हो पाती है। जिस बच्चे की रैंक 1 आई है, क्या वो बहुत अच्छा टीचर हो सकता है? जरूरी नहीं है। लेकिन जो बच्चा 10 बार में अटेम्प्ट दे दे के, दे दे के, दे दे के पास हुआ है, उसके अच्छा टीचर बनने के चांस ज्यादा हैं, क्योंकि वो क्लास के सबसे गरीब बच्चे, सबसे मंदबुद्धि बच्चे की मेंटलिटी को जानता है, उसे परखता है। उसको पता है कि बेटा तुझे, तू बच्चा होता, तू स्टूडेंट होता, तुझे कैसे कैसे समझ में आता था, उसी लेवल को पकड़ के चलता है कि उस कोने में बैठे बच्चे को समझ में आना चाहिए। जो रैंक 1 आया है भाई, उसका तो अपना सीन अलग रहता है भाई, वो तो हाई फाई बच्चा रहा होगा, फटाफट चीजों को पकड़ने वाला होगा, तो शायद वो एक अच्छा टीचर ना बन पाए एज कंपेयर टू। देखिए exceptions are always there, but मैं एक इन जनरल बात कर रहा हूं। अगर दोनों में देखा जाए, एक रैंक 1 और एक 10 बार में पास हुआ है, तो 10 बार में जो पास हुआ उसके अच्छा टीचर बनने के चांस ज्यादा होते हैं, क्योंकि वो हर फेज से गुजरा हुआ होता है और वो बच्चों की मेंटल पोजीशन को समझता है। तो <coughs> he should maintain professional knowledge. दो बातें, नॉलेज होनी चाहिए और स्किल होनी चाहिए। एक भी कमी रह गई वो बैड कर्मा बन जाएगा, बैड कर्मा बन जाएगा। To ensure that clients receive competent professional services based on the latest applicable provisions of GST law, मतलब पूरा संपूर्ण ज्ञान होना चाहिए, जो अपडेटेड होना चाहिए, अमेंडेड ज्ञान होना चाहिए, ठीक है। और तीसरा है, in case of any violation of the law performing compliance certification etcetera, and he shall also be liable to applicable penalty and prosecution. वो कह रहा कि अगर मान लीजिए, तीसरा मैंने बताया था भगवत गीता वाले में देखिएगा आप, जो मैं लिखवा रखा कंटेंट, पहला बोल दिया मैंने यहां पे आके कि भाई <coughs> अपने जो काम किया है उसमें पूरा अलर्ट होके काम नहीं किया था तो बैड कर्मा है, अधूरी नॉलेज से किया है वो बैड कर्मा है, और तीसरा रेजिडरी लिखा हुआ है कि कोई भी ऐसा कर्म जो भगवत गीता के प्रिंसिपल्स के अगेंस्ट जा रहा है, जो एथिकल नहीं है, वो आपका बैड कर्मा यहां पर बोल दिया जाएगा और आपको सजा मिलेगी। फाइनेंशियल सजा आपकी ये हो गई, ये आपकी फाइनेंशियल सजा हो गई, और प्रोसिक्यूशन आपकी मेंटल और फिजिकल हो गई। मेंटल और फिजिकल, जब तक आप कोर्ट के चक्कर मारोगे मेंटली परेशान रहोगे, और जब आपको सलाखों के पीछे डाल दिया जाएगा तो आपको फिजिकली कैद कर दिया गया है। तो तन मन धन, मेंटली, फिजिकली और फाइनेंशियली तीनों प्रकार की सजाएं आपको भुगतनी पड़ती हैं जब आप बैड कर्मा करते हो, अनएथिकल बिहेवियर करते हो। क्रूशियल रोल है, यस, चार्टर्ड अकाउंटेंट प्ले करता है क्रूशियल रोल। अच्छा जी, तो हमारे यहां सीए कौन है? भगवत गीता के लिए, भगवत गीता के लिए हर व्यक्ति सीए है। एवरी पर्सन इस ब्रह्मांड के अंदर, एवरी पर्सन इस धरती के ऊपर जो है वो सब उनका क्लाइंट है भगवत गीता का, सबके लिए है वो। लेकिन जो एथिक्स ये वाले पढ़ रहे हैं ये सीएस के लिए है। In ensuring GST compliance within their clients organisation, तो वो क्लाइंट ऑर्गेनाइजेशन में हैंडल करता है, यहां पूरे ब्रह्मांड को हैंडल किया जाता है। मैं बार बार कह रहा हूं कि भगवत गीता की एक बूंद मात्र है आपका ये जो चैप्टर चल रहा है। This involves assisting in process of obtaining registration. बहुत सारे कर्म करने पड़ते हैं इंसान को, शादी करनी पड़ती है, सब लिखा देख सकते हैं आप, शादी करनी होती है, लेन देन करना होता है, तो जितने भी कंप्लायंसेस हैं इन सभी कर्मों के अंदर उसे अपना एथिकल बिहेवियर रखना होता है। जनरली चार्टर्ड अकाउंटेंट्स आर रेस्पॉन्सिबल, किन कामों के रिस्पॉन्सिबल होते हैं भाई? For ensuring maintenance and accurate detailed records of all GST related transactions, invoice, receipt, ये वो। मैंने कहा था लेखा जोखा रखना चाहिए अपने कर्मों का। ये, ये जो कर्म हो रहे हैं उन कर्मों का पूरा हिसाब, डिटेल्ड रिकॉर्ड्स रखने होते हैं ताकि पता लग पाए लेटर स्टेज पर दो तीन चार साल बाद ही पता लग पाए कि क्या हुआ था, क्या नहीं हुआ था, क्या गलत था, क्या सही था। जब केस लगता है, ये एक सीए की ड्यूटी होती है। और मेजर रोल होता है टैक्स एडवाइजर का रोल होता है। ये लोगों को इसका रोल ये है, भगवत गीता पढ़ा हुआ व्यक्ति भी समाज को एडवाइस करता है, सही मार्ग पर चलने की सलाह देता है। और एक प्रोफेशनल का रोल होता है कि वो अपने क्लाइंट को एक सही से टैक्स एडवाइस दे जो उसके हित में हो, जो एथिकल हो, जो विद इन द लॉ हो। गलत काम करेगा तो सीए के ऊपर भी सेक्शन 122 सब सेक्शन 3 की पेनल्टी ठोक दी जाती है जीएसटी लॉ के अंदर। और अगर भगवत गीता कहती कि अगर कोई व्यक्ति यहां किसी को गलत एडवाइस देगा, बहुत लोग देखा हुआ करते हैं, अपने बच्चों को संभाल कर रखते हैं, दूसरे बच्चों को बिगाड़ने की कोशिश करते हैं। देखा मैंने, मेरे एक पड़ोसी थे, अपने बच्चे को बड़ा ड्यू केयर दिया करते थे, दूसरे के बच्चों को उल्टे सीधे कारनामे सिखाया करते थे कि ये कर, उल्टा कर, पुल्टा कर। आज दूसरों के बच्चे अच्छी पोजीशन पर बैठे हुए हैं और खुद का बच्चा दारू पी के पड़ा रहता है घर में, मां बाप को ही मारता है, मां बाप को मारता है, थप्पड़ मारता है मां बाप को। ऐसे व्यक्ति देखे मैंने। इसलिए ये, ये प्रकृति, ये कायनात, ये ईश्वर, ये अल्लाह, ये सजा देता है।
बुरे कर्म करोगे सजा देगा, सजा देगी, मिले पक्का मिलेगी। या तो सामने वाला सजा दे देगा, अगर वो सजा देने योग्य नहीं तो फिर ये बदला ये लेती है कायनात उसके बिहाफ पर। इसलिए बुरे कर्म मत करना, सजा मिलकर रहेगी, हर हाल में मिलकर रहेगी, हर हाल में। ऑटोमेटेड सिस्टम है भाई, नहीं बच सकते। This entails the comprehensive understanding of the client business. आपको ये पूरे क्लाइंट बिजनेस मतलब पूरे एनवायरनमेंट को समझना होता है। भगवत गीता से यही चीज सीखने को मिलती है। और chartered accountants must access the impact, must assess the impact of GST, कि भाई, भाई उसका ये फर्ज बनता है कि जितना वो जो भी हो रहा है, कर्मों का जो फल आ रहा है, उस फल को असेस करना भी इसका काम होता है। लेकिन भगवत गीता में कहा कि भाई फल की चिंता ही मत करो, फल जाएगा कहां, अपने आप असेस होकर आएगा। फल यहां पर भी आएगा, लेकिन यहां पर थोड़ा देखने को बोला गया कि देख लेना कि फल कच्चा आया है कि पक्का आया है। एक व्यक्ति जो सीए है, जो सर्टिफिकेट होल्ड किए हुए है, मैंने बताया है कि अगर आप एथिकल बिहेवियर करते, भगवत गीता के प्रिंसिपल पे चलते, तो अपने सगे संबंधी, चाहने वाले, सोसाइटी वाले पर जब भी कोई समस्या आए तो भगवत प्रेमी जो व्यक्ति होता है दूसरे पर परोपकार करता है। समस्या दूसरे पर आ रही है, उसको हटाकर उसके जगह खुद खड़ा हो जाता है, ऑथोराइज्ड रिप्रेजेंटेटिव बनकर। क्या ऑथोराइज्ड रिप्रेजेंटेटिव बनकर कि तू घर बैठ, मैं देखूंगा समस्या को, आजा, मैं जाऊंगा कमिश्नर से मिलने के लिए, मैं जाऊंगा अपने ट्रिब्यूनल में तेरा ये रिप्रेजेंटेटिव बनकर मैं देखूंगा, मैं भगवत गीता पढ़ा हुआ हूं, मैं जाऊंगा वहां पर। Appears on behalf of the clients, उसको बचाने के लिए जीएसटी ऑफिसर के सामने, ट्रिब्यूनल के सामने वहां जाता है और वहां पर जाकर उसको जो वो है उसका रोल अदा करता है। दुख में उसके साथ खड़ा हो जाता है, उसकी जगह पे खड़ा हो जाता है कि तू चिंता मत कर, मैं तेरे साथ में हूं। खड़ा भी ना हो तो बहुत सारे सर्टिफिकेशंस देते हैं। सर्टिफिकेशंस क्या होता है कि काम दूसरे का चल रहा है, लेकिन, लेकिन सरकार कहती है कि भाई अगर तू मान लीजिए सेक्शन 18 सबसेक्शन 1 के अंदर हमें लॉट्स ऑफ क्रेडिट बुक करने होते हैं, जहां पर मैंने पढ़ाया था black and white life to coloured for life like that, कि भाई हमारा पहले रजिस्ट्रेशन नहीं था, अभी हो गया है, तो जो भी बचा कुचा इनपुट था अपना उसका आईटीसी बुक कर लीजिएगा, है ना। तो वहां पर एक अमाउंट आपका 2 लाख रुपए से ऊपर का होता है तो एक सीए सर्टिफिकेट चाहिए होता है। सेंट्रल गवर्नमेंट कहती है भाई, सरकार कहती है इस क्लाइंट से कि भाई सर्टिफिकेट लेकर आओ। तो ऐसे में आपको मदद करनी होगी, लेकिन मदद उसकी करना जो सच्चा आदमी हो, क्योंकि अगर सच्चे आदमी की नहीं, एक चोर की चोरी करने में मदद करवा दी आपने तो आप फंसोगे उल्टे। तो सत्य के साथ रहना भगवत गीता यही सिखा रही है। प्रोफेशनल बिहेवियर, एथिकल बिहेवियर यही कहता है कि जो व्यक्ति सच है उसका सच का साथ दीजिए, उसकी रिपोर्ट बनाकर दे दो कि ठीक है भाई साहब ये ठीक है, इसकी गारंटी हम लेते हैं, आपको हमारे पर भरोसा है। उसकी सिफारिश कर देना कि बंदा ठीक है बिल्कुल, उसको आईटी दिलवा देना, हेल्प कर देना उसकी। समस्या बढ़ी है तो उसकी जगह पर सामने जाके खड़े हो जाना, ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव, और छोटा मोटा काम है तो उसकी हेल्प कर देना, सर्टिफिकेशंस प्रोवाइड करा देना। Section 18(1 A B C D, section 18(3, section number 18(4, section number 66 special audit, ये सब क्या है? ये मदद करना ही तो है।
सीए मदद करता है, बीच में आ जाता है। They primarily aim at curbing at unethical practice, preserving the leakage of revenue. जो पुण्य हो रहे हैं उन पुण्यों का नाश होने से रोकती है। पुण्य का नाश होने से रोकना। दारू पीना नहीं सिखाती भगवत गीता, वो कहती मत पी, अगर पिएगा तो तेरे पुण्य खत्म होते चले जाएंगे जो तूने कमाया है। ये भी, ये जो एथिक्स बनाए गए इनका सबका ऑब्जेक्टिव क्या है? पुण्यों को बढ़ाना, गवर्नमेंट का रेवेन्यू बढ़ाना, चोरी चकारी ना हो, राम राज हो, जय Shri Ram. Thus, this the duty of every chartered accountant to exercise utmost care. एक अल्ट्रा लेवल की चेतना, एक अल्ट्रा लेवल की अलर्टनेस पे रह के काम करे, due diligence while granting these certifications. तो जब आप किसी की मदद करने जा रहे हो, सर्टिफिकेट देने जा रहे हो, तो आप देख लेना कि वो व्यक्ति कहीं झूठा तो नहीं है, कहीं वो गलत काम तो नहीं कर रहा है, और उसके गलत काम में अगर आपका हाथ लग गया तो आपके ऊपर तो भरोसा करता है ना, आप तो भगवत गीता पे चलने वाले थे, आप पे तो हर कोई भरोसा करता है, अगर आपने उसका साथ देकर कर दिया तो भाई आप भी फंस जाओगे, ध्यान रखना। अटमोस्ट केयर रखना, पूरा चेतन होकर काम करना कि जो है वो एक्चुअल में है कि नहीं है। While providing the said certification, chartered accountant has to comply with ethical requirement of code of ethics by ICAI. The relevant applicable document, standard quality control, ये आप जानते हैं SQC जो 1 है उसको भी यहाँ पर देखा जाता है, फॉलो किया जाता है। और अब बता रहे हैं कि जो चार्टर्ड अकाउंटेंट है वो कहाँ कहाँ पर कैसे कैसे सर्टिफिकेट और रिपोर्ट बना कर देता है। सेक्शन 18(1A, 18(1B, 18(1C, 18(1D, उसके बाद में आपका ये, अ, 18(3, और उसके बाद में आपका ये आ गया जी कहाँ रे, अ, 54 में जो R F D zero one file करते हैं 2 लाख से ऊपर का, तो सी ए सर्टिफिकेट लग के जाता है आर एफ डी जीरो वन के साथ में, और ये 18(4 का ही अपना यहाँ पर आया है। उसके बाद सेक्शन 66 स्पेशल ऑडिट जो कि कमिश्नर करवाता है सी ए के द्वारा, और बहुत सारे अटेस्टेशंस होते हैं, ये इसके कर्मा होते हैं, इन कर्मों के अंदर उसे सच का साथ देना चाहिए। अपने क्लाइंट की पोजीशन को देखकर क्या वो सच है, अगर सच है तो सर्टिफाई करके आप सरकार को वहां पर जाकर दे सकते हैं। इस प्रकार से आपका चैप्टर यहां पर आकर खत्म हो जाता है। उसके बाद केस स्टडी प्रैक्टिस के लिए है। प्रेम से बोलेंगे राधे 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 राधे। सर इन सेक्शंस में क्या लिखा है? इन सेक्शन में वही लिखा है जो पढ़ चुके हैं आप, इनमें नया थोड़ा ना कुछ, ये वही तो सेक्शन है अपने सारे के सारे, पढ़ नहीं चुके आप इनको, ये पढ़ चुके। <coughs> 18(1A, person eligible to take credit, 18(1A यार, जिसमें था अपना कि भाई, अ, अनरजिस्टर्ड था पहले, अनरजिस्टर्ड से फिर रजिस्टर्ड हो जाता है तो इनपुट का आईटीसी मिल जाता है। हम्म, और इसमें था अपना कि भाई पहले अनरजिस्टर्ड था और अनरजिस्टर्ड से आप वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन लेते हो तो आपको आईटीसी का क्रेडिट मिल जाता है आगे चल के। 18(1C, C for composition scheme, पहले कंपोजिशन स्कीम के अंदर थे और अभी आप आ जाते हो यहाँ पर रेगुलर स्कीम के अंदर, ब्लैक एंड व्हाइट से कलरफुल लाइफ के अंदर, तो आपको इनपुट और कैपिटल गुड्स जो बचा कुचा है उसका आईटीसी मिल जाता है। सी और डी के अंदर इनपुट और कैपिटल गुड्स दोनों हुआ करते थे।
एटीन वन डी बात करता है आपसे यहां पर आकर कि भाई डी पहले एग्जेम्प्टेड था, अभी आपका हो गया है टैक्सेबल करके, तो बचा कुचा जो भी क्रेडिट है इनपुट, इनपुट टैक्स का वो आप ले सकते हो। Input held in stock, cap जब डब्ल्यू आई पी में हो, चाहे फिनिश प्रोडक्ट में कंटेंट हो, है ना, या कैपिटल गुड्स, इनका आप क्रेडिट यहां पर ले सकते हो, कट ऑफ डेट के बाद ले सकते हो, वो सारी बात लिखी हुई है। उसके बाद कैसे लिया जाता है, I T C zero one, ये तो फॉर्म तक मैंने आपको दिखा रखा जीएसटी पोर्टल पर कि कैसे लिया जाता है। थर्टी डेज के अंदर अंदर ये फाइल करना होता है और दो लाख से ऊपर का है तो सीए सर्टिफिकेट की वहां पर आकर आवश्यकता पड़ती है और फिर वो I T C zero one file कर दिया जाता है। तो ये तो वही सारी लॉ ज्यों का त्यों लिखा हुआ जो आपका पहले था। एटीन थ्री के अंदर क्या था, एटीन थ्री में था कोई सेल मर्जर वगैरह हो जाता है कि यहां से बिजनेस सेल हो गया इसके नाम पर, तो यहां तो सब ठीक है, balance sheet to balance sheet transfer हो गई, लेकिन इसके ई क्रेडिट लेजर से इसके ई क्रेडिट लेजर में कैसे पैसा पहुंचेगा, तो यहां से इंफॉर्मेशन जाती थी कि भाई मैंने बिजनेस बेच दिया है, यहां से यह इंफॉर्मेशन आती थी, फिर यहां पे जैसे ही बोलते थे कि भाई आपको आईटीसी आया है तो यहां पर आईटीसी बुक कर लिया करता था, इसके ई क्रेडिट लेजर के अंदर आईटीसी आ जाया करता था। तो यहां पर अगर ये अमाउंट दो लाख से ऊपर का है तो सीए सर्टिफिकेट चाहिए होता था और आईटीसी जीरो टू के अंदर आकर ये अपना क्रेडिट मालिक वहां पर बुक कर लिया करते थे। ये वाली बात लिखी हुई है अपनी। कर्मा बताए जा रहे हैं कि इसके क्या क्या कर्मा होते हैं। आर एफ डी जीरो वन आप देख सकते हैं, मैंने लिखवा रखा है आपको। आर एफ डी जीरो वन अगर दो लाख तक का है आपका रिफंड अमाउंट बनता है तो सिर्फ डिक्लेरेशन सफिशिएंट होती है, सिर्फ टिक करना होता है डिक्लेरेशन पर। लेकिन अगर इससे ऊपर का अमाउंट बनता है तो सीए सर्टिफिकेट चाहिए होता है कि जो आप रिफंड क्लेम कर रहे हो ये सही है या नहीं, उसको जस्टिफाई करके देता है वो, है ना। अगर उसने बोल दिया तो फिर उसकी कलम पर सही माना जाता है कि जो बोला है सही बोला। लेकिन अगर यहां पर सीए ने गड़बड़ कर दी तो सेक्शन एक सौ बाईस सब सेक्शन थ्री की पेनल्टी जो कि अप टू ट्वेंटी फाइव थाउजेंड की है वो यहां पर लगा दी जाती है। ऐसे करके एटीन फोर अपना यहां पर मालिक आ जाता है। एटीन फोर के अंदर क्या हुआ करता था <coughs> कि सर मान लीजिए ये उल्टा था कि पहले यहाँ पे जो लाइफ थी कलरफुल लाइफ थी, उसके बाद ब्लैक एंड व्हाइट हो जाती है। जैसे मान लीजिए पहले कंपोजिशन स्कीम के अंदर थे और अभी आप नहीं, पहले आप रेगुलर स्कीम के अंदर थे, यहाँ रेगुलर स्कीम के अंदर थे, फिर कंपोजिशन में चले जाते हैं, या फिर पहले यहाँ टैक्सेबल थे और यहाँ पर आकर आप एग्जम्पशन में चले जाते हैं। तो ऐसे वाले केस के अंदर आपको आईटीसी का रिवर्सल करना होता है। जो आप रिवर्सल कर रहे हो वो कर दिया, जो बचता उसमें आग लगा दी जाती है। तो वो सारा काम ठीक से हो रहा है कि नहीं हो रहा, ये सारा का सारा सर्टिफाई किया जाता है by the chartered accountant. Section sixty six अभी दो दिन पहले हम लोगों ने पढ़ा है, स्पेशल ऑडिट करवाया जाता है जब कोई केस उलझ जाता है। हमें ध्यान है कि व्यक्ति ने अपना रजिस्ट्रेशन ले रखा है, रिटर्न फाइल कर रखी है अपनी, रिटर्न फाइल करने के बाद स्क्रूटनी की जाती है, स्क्रूटनी के बाद सेक्शन 65, 66, 67 अप्लाई किए जाते हैं। 66 के अंदर जाकर स्पेशल ऑडिट की बात की जाती है। कमीशन अपॉइंटमेंट करता है, एक सीए की अपॉइंटमेंट करता है, उसका जो रेमुनरेशन है वो भी डिपार्टमेंट ही देकर चलता है। यहां पर एक फॉर्म मैंने आपको दिखाया था, उस फॉर्म के एडीटी करके जो फॉर्म था, एडीटी जीरो थ्री करके फॉर्म था, वहां पर जाकर इंफॉर्मेशन जाती है क्लाइंट को कि भाई ये चार्टर्ड अकाउंटेंट साहब आएंगे, आप इनको पूरा का पूरा हेल्प कीजिएगा, जो भी डेटा मांगे आप इनको प्रोवाइड करिएगा। वहां पर जाकर ऑडिट होता है। ऑडिट होने जब शुरू होता है तो उसके 90 प्लस 90 डेज के अंदर अंदर डिपार्टमेंट को अपनी ये रिपोर्ट सौंप कर दे देते हैं। इनको पैसा डिपार्टमेंट से मिलेगा, क्लाइंट से पैसा नहीं मिलेगा, क्योंकि क्लाइंट से अगर पैसा लिया तो कुछ गलत रिपोर्ट की जा सकती है। डिपार्टमेंट से इनको पैसा दिया जाएगा एंड अगर रिपोर्ट के अंदर कुछ भी क्लाइंट के अगेंस्ट एडवर्स है तो उस एडवर्स पॉइंट को अपने डिमांड ऑर्डर में इंक्लूड करने से पहले डिपार्टमेंट क्लाइंट को मौका देता है, अपॉर्चुनिटी बीइंग हर्ड देता है कि भाई आपकी ये रिपोर्ट निकल के आई है, कुछ कहना तो आ जाओ कह लो यहां पर आकर। इस प्रकार से वो स्पेशल ऑडिट का वहां पर बनता था। तो वहां पर बोला गया कि भाई आपको ठीक से बिल्कुल फेयर तरीके से रहकर अच्छे से काम करके चलना है और ठीक से अनबायस्ड तरीके से अपनी रिपोर्ट बनानी है। जो भी ऑडिट फाइंडिंग आए वो आपकी फैक्चुअल बेसिस पर होनी चाहिए। ऑडिट कैसे करते हैं वो सारी बात लिखी कि ऑडिट कैसे करना है आपको, वहां जाकर रिव्यू करना है ऑल डॉक्यूमेंट्स को, based on accurate and reliable information पे आपकी रिपोर्ट होनी चाहिए and it should be promptly disclose the all relevant parties. वो सारा का सारा आपको यहां पर बताना चाहिए होता है ऐसे करके। और रेलिवेंट पार्टीज जो भी कोई सगे संबंधी अगर आपके क्लाइंट के, मान लीजिए मैं सीए हूं और गवर्नमेंट ने मुझे अपॉइंट करना है कि भाई जाइए वहां पर जाकर ऑडिट कीजिए क्लाइंट का, एबीसी लिमिटेड का ऑडिट कीजिए, पर पता लगा मेरे जो ब्रदर की पत्नी है वहां पर एक टॉप पोजीशन को संभाले बैठी है उस कंपनी के अंदर, तो बताइए क्या मेरी रिपोर्ट अनबायस्ड हो सकती है? मेरे सगे संबंधी वहां पर बैठे हुए हैं क्लाइंट के यहां पर जाकर, तो मैं कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस्ड हो जाऊंगा। तो अगर कुछ ऐसा है तो हमें पहले बताना पड़ता है डिपार्टमेंट को कि भाई कहीं ना कहीं सगा संबंधी हमारा बैठा हुआ है, चीजें लाइक अनबायस्ड हो, ये उसमें थोड़ी दिक्कत आ सकती है। अटेस्टेशन करके चलते हैं। Apart from the aforesaid specific rules, इसे तो सीए फ्री में ही कर देते हैं कि भाई हमारी मार्कशीट अटेस्ट कर दीजिए, लेकिन मार्कशीट अटेस्ट करने से पहले सत्यता की जांच कर लेनी चाहिए, ओरिजिनल देख लेनी चाहिए कि हाँ भाई जो ओरिजिनल है वो है भी कि नहीं, जेन्युइन है कि नहीं, क्योंकि आपके साइन की कीमत, आपके साइन पर भरोसा किया जाता है आगे चलकर कि उसने चाहे साइन किया है, सीए ने साइन किया है तो देख के ही किया होगा। इसलिए आप गलत का साथ मत दे दीजिएगा, वरना आपके ऊपर पेनल्टी ठुक जाएगी, ध्यान रहे, और आपकी बदनामी होगी सो अलग, और बेईमान का दाग लग जाएगा सो अलग। Attested document certificate issued by the chartered accountant are relied during the proceedings under GST law by the tax authorities के द्वारा रिलाई किया जाता है while dealing with GST related disputes के अंदर। ऐसे करके मालिक यहां पर आपकी बात ये करी जाती है। पहले मुझे बताइए ये चैप्टर आपको अच्छे से समझ में आया या नहीं आया? मैंने संभव प्रयास किया चैप्टर को बड़ा आसान बनाने का, एक पैरेलल भगवत गीता के साथ लिंक करने का, जिससे ज्ञान की प्राप्ति भी होगी और जो चीज समझ में आनी चाहिए एक्यूरेसी के साथ में। अगर आपको कुछ भी भूल भालोगे ना तो भगवत गीता के नियमों को याद कर लेना कि जीवन कैसे जीना चाहिए, वही कला आपकी यहां सिखाई जा रही है और कुछ भी नहीं है।